Hey guys, welcome back to my channel TechPandaWeb और मैं हूं आपका दोस्त राणा। दोस्तों, R A C, R A C का मतलब होता क्या है? क्या आप RAC ticket के साथ अभी travel कर सकते हैं, या फिर RAC स्टेटस होने के बाद आपको कौन सी seat दी जाती है, कोच कौन सा होता है और RAC को cancel करवाने में कितना रिफंड मिलता है। दोस्तों, इस चीज़ को लेकर के अगर आप confuse हैं तो आज की video में मैं आप लोगों को देने वाला हूं RAC के बारे में पूरी जानकारी। तो video को एंड तक देखिए और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लें मेरे चैनल को इस रेड बटन पर क्लिक करके और साथ में बेल आइकन पर क्लिक करना ना भूलें। दोस्तों, जब आप इंडियन रेलवे में टिकट बुक करवाते हैं तो काफ़ी बार आपने देखा होगा कि आपकी टिकट RAC में आपको मिलती है। तो RAC का मतलब होता है रिजर्वेशन अगेंस्ट कैंसिलेशन। अगर आपकी टिकट RAC में तो क्या आप travel कर सकते हैं? जी हाँ, आपकी टिकट अगर RAC में है तो आप बिल्कुल भी travel कर सकते हैं, आपको कोई भी रोक नहीं सकता है travel करने से। लेकिन यहाँ पे जो आपको seat दी जाएगी वो सिंगल seat पे दो लोग शेयर करके आपको travel करना होगा। जैसे कि आप video में जो देख रहे हैं, इस seat पे आप लोगों को दो लोगों को एक साथ travel करना होता है, जो साइड में ये seat बनी होती है नीचे के साइड में। तो RAC के साथ आप travel तो कर सकते हैं, लेकिन आपको सिंगल seat पे दो लोगों को शेयर करना होता है। RAC में जब आप टिकट बुक करते हैं तो आपके टिकट पे ना तो कोच की डिटेल होती है, ना तो seat नंबर वहाँ पे दिया जाता है। ऐसा इसलिए होता है कि RAC में चांसेस रहते हैं कि आपकी टिकट चार्ट बनने तक कंफर्म हो जाए। तो RAC में अगर आपकी टिकट पहले भी कंफर्म हो जाती चार्ट बनने से पहले, फिर भी आपको जो seat और कोच नंबर तब तक नहीं दिया जाएगा जब तक उस ट्रेन के लिए चार्ट प्रिपेयर ना हो जाए। तो अगर आपकी टिकट RAC में है और आप confuse हो रहे हैं कि वहाँ पे ना तो कोच के बारे में डिटेल दी गई है ना तो seat नंबर, तो प्रॉब्लम की कोई बात नहीं है। जैसे आपके ट्रेन के लिए चार्ट प्रिपेयर कर दिया जाएगा वैसे ही आपको seat की जानकारी, कोच के बारे में सारा कुछ प्रोवाइड कर दिया जाएगा आपके मोबाइल नंबर पे एसएमएस के द्वारा। और आप अपने पीएनआर का स्टेटस भी चेक कर सकते हैं। travel से पहले आप एक बार चेक कर लीजिए कि आपको कौन से seat एलोकेट किया गया है और कौन सा कोच में आपको travel करना है। तीसरी चीज़ दोस्तों, RAC ticket को cancel करवाने पे कितना रिफंड मिलता है और क्या हम RAC ticket को cancel करवा सकते हैं और किस टाइम तक हम RAC ticket को cancel करवा सकते हैं। तो RAC ticket के बारे में मैं आप लोगों को बता दूं, RAC ticket को आप cancel करवा सकते हैं जिसमें आपको रिफंड के तौर पे सिक्सटी रुपीज़ कट करके आपको पूरा का पूरा पैसा वापस कर दिया जाता है। अगर आपकी टिकट स्लीपर में है या एसी क्लास में है तो भी मात्र सिक्सटी रुपीज़ कट करके और आपको आपका रिफंड वापस कर दिया जाएगा। जो टाइमिंग है, कब तक आप RAC ticket को cancel करवा सकते हैं, तो ट्रेन के डिपार्चर टाइम से आप आधे घंटे पहले तक अपने RAC ticket को cancel करवा सकते हैं, जिसमें आपको सिक्सटी रुपीज़ मात्र कट करके वापस कर दिया जाएगा। अगर आप टिकट को cancel नहीं करवाते हैं और आप travel नहीं करते हैं तो इसमें आपको कोई भी amount रिफंड नहीं किया जाएगा।
तो अगर आप travel नहीं कर रहे हैं तो ट्रेन के डिपार्चर टाइम से आप आधे घंटे पहले तक टिकट को cancel करवा सकते हैं, जिसमें मात्र आपको सिक्सटी रुपीज़ कट किया जाएगा। तो दोस्तों ये थी RAC के बारे में पूरी जानकारी। अगर आपकी अभी भी कोई क्वेरी है RAC ticket ko lekar के तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। साथ में आप मुझे मेरे इंस्टा या फेसबुक आईडी पे भी कांटेक्ट कर सकते हैं। तो दोस्तों अगर आपको इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, अपने दोस्तों में शेयर कीजिए। ऐसी और रेलवे रिलेटेड वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए। तो मिलते हैं एक और नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए take care, bye bye, thanks for watching.